वर्षों के कड़े इंदजार के बाद श्री राम जन्मभूमी पर राम मंदर बन कर तयार है नए वर्षे दोहजार जोबिस में 22 जन्वरी के दिन अयोध्या में नव निर्मित राम मंदर में राम लला की प्राण प्रतिष्ठा होगी रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का सभी देश्वासियों को बेसबरिसित दजार है देश भर में ये हर्शोलास साफ देखा जा सकता है श्री राम जन्वभूमी ट्रस्ट द्वारा अयोध्या में भव्य राममंदर बनवाया गया है अब भव्य राममंदर जैसा ही हूबहू मंदर सूरत के कारिगर लकड़ी से बना रहे है तस्वीरों में आप देख सकते हैं लकड़ी से बना ये अनोखा राममंदर हूबहू अयोध्या के राममंदर की कौपी है हर घर में मंदिर स्थापित करने के उद्देश से सूरत के कारिगर और डिजाइनर राजेश शेखड़ा और उनकी टीम अनोखा राम मंदर मौडल बना रहे हैं आप देख सकते हैं लकड़ी के मंदिर का गुमबद, गर्ब ग्रह, मंदिर प्रांगन, मंदिर की सीडियां सभी हूबहू अयोध्या के राम मंदर से मेल खाती हैं मौडल के डिसाइन देखकर आप भी तारीफ जरूर करेंगे राजेश शेखडा और उनकी टीम ने अपने टैलेंट से अयोध्या के भव्य राम मंदिर की अनोखी प्रतिक्रती बनाई है मंदिर को बनाने में इस्तमाल किये जा रहे हर टुकड़े पर बारिकी से नकाशी की गई है जिससे इसे हूबहू अयोध्या के राम मंदिर जैसा बनाया जा सके आप देख सकते हैं ये सब ही महिलाकारिगर कितने बारिकी से काम करते हुए अयोध्या के भव्य राम मंदिर की प्रतिक्रती बना रही है सबसे पहले लकडी के छोटी-छोटी पीसेस तयार किये जा रहे है फिर उन्हें एक एक करके जोड़ा जा रहा है हर मंदिर को लकडी के 5000 टूड़ों को जोड़कर तयार किया जा रहा है मंदिर प्पिछले को तीन-चार महिने से हम लोग बनां रही है उसमें खास्यत यह है कि उसमें डिजाइनिंग जो हमारे हम लोग डिजाइनिंग का मास्टरी है और डिजाइनिंग के बाद जो कटिंग, पेस्टिंग, एसेंबलिंग वहाँ तक की जो प्रोसेस है एक मंदिर के अंदर मिनिमाम 5,000 पेसिस उतना रहते है उसको एसेंबल करके हम लोग पूरा मंदिर एक कम्प्लीट करते है डिजाइनर राजेश शेखडा बताते हैं कि उनकी टीम मिलकर राम मंदिर के पांच अलग-अलग वेराइटी के मॉडल तयार करती है ये चार इंच से लेकर चार फुट तक के होते हैं अयोध्याराम मंदिर के ये मॉडल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बेचे जाते हैं राजेश शेखडा बताते हैं कि देश भर से उन्हें मंदिर के लिए और्डर मिल रहे हैं सेलिब्रेटी से लेकर आम लोग तक उनकी अयोध्याराम मंदिर के मॉडल को खूब पसंद कर रहे हैं आपको अयोध्याराम मंदिर का ये मॉडल कैसा लगा हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही दिल्चस्प जानकार्यू के लिए जुड़े रही है